आपको कितनी बार समझाएंगे आपको भी पता होने जी खड़े होते डिस्टार बढ़ा होगा जहां तक लिखा है ना गॉल्स का सीट धीरे धीरे दू-चार दिन में वहां तक पहुंच जाएंगी अभी उन्सों को पतो नहीं चला है कि खांसर का क्लास स्टार्ट हो गया है जन्मास्टिमी के बज़स जन्मास्टिमी के फास्टिंग होता है वह भी खतरनाक वाला निर्जला निर्जला होता है नो वह आला जो फास्टिंग होता है वह बहुत नॉर्मल होता है जिसमें भालोल खा सकते उसमें दिक्कत नहीं है निर्जला वाला खतरनाक होता है कि देखिए वो इससे पहले के क्लास में हमने आपको अकबर कंप्लीट बता दिया था बता दिया था जहांगीर तक हो गया था चलिए और अरणजे आओ चलो बस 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 बैरम खान मारा गया था चलिए वह कि महामनगा भी चल गई थी एक बार हम लोग रीकॉल कर देते फिर पीडिए दिमाग से उतर गया हम आपको इसलिए नहीं दपाए हम आपको वह इतना मेंटली हो जाता ना पीडिए हमको खुद लिखना पड़ता है और रीजन क्या आए कि देखो पीडिए देना बड़ी बा बाब अकबर के बारे में दिया है कहीं मंसदारी घुजा दिया है कहीं जापती घुजा दिया है कहीं भू राजस घुजा है कभी जलाली सिक्का घुजा है कभी इलाही सिक्का फिर यार पगला जाएगा लड़का इसको एक सीक्वेंस में होना चाहिए ना प्रसासनिक कुम्ञों कि हम लहा हो, एक समगे वत पाना यौ, समार दोगृर को कम लूआ होन फिम फिर हाऴ का निरी बीकन आे बंछा स़ूरश में से अकबर को बारे में देखते हैं आकबर जो था इसका जनम 1525 पंडरहसो हिस्ट के आम हम आप के राजाय वीरसाल अमर के राजा माता का नाम अमीदा में अमीदा आनो मिझा हुआ टकी ताफ का नाम मु Fam कीजिए कोई थिकत नहीं हूं पिता cracked पता है कितना चाचा लोग पेड़ुग इसका चार को ने बापो को चाचे बनाे गहें तुम अकपर के बाबर के कितने बते बाबर की कितने बैटे मिटें शॉट का तका कहा है हुमायू पगड़ा रहे एक दम स्थिक रिता गेंगा हुम्यूं का बेटा म स्थास्द mindset प्रारязअ बनागे इस नंगे आधि आ हम एंठ साथ है तर लोग हई कितर और दोड़ गढ znaczy ऑशकरे प्रारम्बीक पालन पोशण जिसको जो जो फैमाऊ इसके बात किसके बात यह वीजा कम रख कामरान के पास कामरान के बाद इसको भेजागी है किसके पास हैंदाल कर देखें इसलामिक परमपरा के हिसाब बच्च परदुद्रेर नहीं कि होता गया कि कभी कोई मतलब कोई महिला है अगर वह किसी दूसरे बैचे को भी क्या कड़ियों अक्सर क्या होता है किसी बच्चा जनम लिया मा बीमार पढ़ती अक्सर होता है आज भी हो जाते किसी माँ भी मर जाती है बच्पन में तो कमान के जले बच्चा वीमार है और वो उसकी मां बहुत सीरियस है अब बच्चा बाता दाल चाव। य्जिका निए छोटा है दो चार दीन दस दीन छोवाइन नहीं पर आप इसे लोग में अपने शाधी बया नहीं हो सकती है बांकि इसलामिक परमपरा के हिसाब से मामा की लड़की मोसा की लड़की। अपना भाई बहर नहीं होना चाहिए उस हिसाब से रुकईया और अकबर चचेरे भाई वहन हुए से इन लोग में इसलामी की परमपरा के इसाब से साधी बिया हो जाती है और यह अभी भी होती है नॉर्मल है यह कोई बहुत बड़ा बार नहीं एक तरह का आप कहिए तो स्वापर आगार हो जादे अच्छा कुन माना जाता है और सबसे डारेक्तली जुड़ा है कि नहीं है प्रारंवीग पालन पोसंड असकरी इसको भेजा कमरान हिंडाल की बैटी रुकईया क्या नंदन रुकईया रुकईया से साधी किसका हो गया है तो चाचा ऑ शुर दूनों हो गए नहीं है वो हिंडाल तो चाचा वीथा शु अब यह बता ही दिया आप लोगों अकबर के लिए टीचर रखा गिया अब्ल में विड़ेल के टॉप किया लेकिन इस ने अकबर को अपना नाम तक लिखना हं जिए कि सोच दो टीचर की तरह से कर दो को आप सब्सक्राइब करते हैं कि बच्चों की सुरक्षा हो कौन मारा इसको उसके पिता जी मेरे सामने उसको दुझापड़ों रोक दिये चोट्टा कहीं का तुटीचर किसी का थम से कहेगा मर यह तकहन सब्सक्राइब हम कहें मौका मिलेल हम कहें चुड़ा हम राख दिये दुगल्या तुराज यह हिंदुस्तान में परंपरा रही है गुरू हमेशा गुरू रहा इवन राम जी भी जब लंका गय थे तो रामण को जब मारा गया तो लश्मन जी जब शिक्चा लेने गया तो पहले सिधाने खड़ा हो गया तो तो अधिल लतीफ एक शिक्चक थे इनमें कोई कमी नीदे बखलोलवा अधिल लग यहां पढ़ाई कर अधिल अधिल लटीफ उनके सिख्चा क्या सिख्चा दे पाएं नहीं दे पाएं पंद्रोसो सैंताल अकबर का जन्म कभ वह दयाली माता पिता के पास कब से रहना लगा साहताली पहला युद्ध पंद्रोसों इसकारी मच्छीवाडा का यूद्ध इसके वाद शरहिंद का यूद्ध लेकिन यह तो साथ में आया था पंद्रोसों पशपन में अकबर ने इसे क्या घोशित कर दिया उत्ताइए उसे एक सूबा यानि एक राज दिया गया सूबादार बनाके बेजा गया कहां पर लाहोर भी हो सकता है उट्षान में पंजाब भी हो सकता है लाहोर भी पंजाब बीए हो सकता है 1546 में जई से किसकी मृत्वी हो गई हुआ इसके मृत्युके सन्देश को लगभख 17 से 18 दिन चुपाए गया लेकिन कहीं जगह पे 20 दिन है कहीं जगह पे 26 क्यूंकि भाया आप रहें तो पहीं ने कहीं सो लीख होना ही होना है किसी को 17 दिन पर लेकिन अधर कर बाद कर आए गया ता उससेमें अखबर कहा पर कहा पर काला नौर पर पर जैसे पूरी भारत में अकबर किमाईव के मेर्टी ऑज आगे एक पहुंचा जाहते हैं अगबर का राज यह अगवा सब्सक्राइब एक पुन्हान लेकर पोने पानिपत की मैदान में बाराम खान को लोटने की चलंव किस ने दिया तरभी बेक को कह कर दिया मार लेकर ने युद्ध में बहुती कुसलता से हेमु को किस से मर वाया था तीरंदाजों यह युद्ध पूरी तरह से हेमु जीत चुका था लेकिन एक तीरंदाजों ने मार के पूरा खेल बदल दिया और वापस सिंहासन पर कौन बढ़ गया अगब आप अपनडरा सो चपन से किस करते साथ तक यह किस सो जुटार वद्ध वार ora कि नहीं कि महामनगा के चला वायरंग जले तील्वाडंग पनद्रow Jang चभी वाप अख़ुया बैरम खान के सामने कितने ऑप्शन या तो क्या बंगे ये जागीरदार या तो कहां चले जिए हच्प कहां चले गया हच्प गुज्रात में इनकी हत्या करा दी गई किसने संदेश भेज दिया था बहुत सेना का यूद लड़ा है मरवा दो इसको यहां पसंद्गा गया बैरम खान की पतनी का नाम सलीमा बेगम पहले के वक्त में क्या होता था कि अगर किसी का पती मर जाता था आज के वक्त में भी विद्वाओं का अहालत बहुत अच्छा नहीं है तो उस वक्त में पती व थे अब बैरम खान नहीं रहें दूसरा अकबर से विवाद भी हो गया था तो इनकी पतनी जो थी क्या नम था सलीमा बेगम सलीमा बेगम की स्थिति तो खराब हो जाएगी तो अकबर ने एक सांकेतिक निकाह कर लिया ध्यान से समझें कुछेगा रुकया से इन्हों ने कोई भी महल में सम्मान मान सम्मान में कमी नहीं आईगी और रानी का पावर बहुत रहता था सन्या गया तो रुकई शलीमा बेगम से सांकेतिक निकाह किस ने कर लिया अब ही भी भारत के बहुत सा लोग एस सांकेतिक निकाह करते दोचाट्वा हमारे जान पाचान के अब करेंगे पैसे के हिन साफ से दी जा रही कि यह करें ही अगर हमको नहीं सेलरी की स्कमाल महिन अब ही번्दक है कि वैब कैर हमको यह सेलरी कनाड़ के हिसा想ब से से मिल जाना तो ठीक है आड़ध करते कारी है हम आपैस इस लेई-जफिपन करा झालरी है अब दीतनी है यह सब्सक्राइब के हिसाब से उसके living standard के हिसाब से हम आपको salary देंगे क्योंकि दो लाख में जितनी जिंदिगी आप इंडिया में जियेंगे महिना के हिसाब से उतनी जिंदिगी अगर कनाडा में जीना है तो आपको कितना salary होना चाहिए बाराल कनाडा के पास गया उसने उससे का कि तुमको हम से साधी कर लो हम तुमको इतना पैसा देंगे पेपर वर्क कर देंगे हम साधी कर लें हमको salary का 20% चाहिए कोई सब्सक्राइब कर लोग मरने मरे हुए आदमी से साधी करते हैं कि वहां पर मरे हुए लोग से कोई लड़की को पता चला हादर दे कि दिन उसका बेटा आया ममी ममी मेरे पापा कौन थे कि तुम पैदा हुए 2004 में 2004 में हम किसके साथ हैं डेवीड या डेवीड के साथ तो कहीं देवीड नमारे पादर है जाकर पता चला डेवीड तो मर गया आई साधी की नहीं थी तो फिर साधी करेगी उस ऐसा भी होता है फ्रांस हो गया यूरोप अगर इस टाइप क्या हो त इस पॉलीगेमी बैंट कर दिया गया इंडिया में इंडिया में काफी मुस्किल हो जाए उसी तेव से बैरम खान की पत्नी का नम की था जाएlar ऑफ से दिए अब इसके बात पहले से बेटा बैरम खान का था अब्धुरही छान का नाम था अब्दुरहीम अकबर ने यहां तक समझा दिए दें बैरम खान से मुप्त हुआ कम साथ में तो महामंगा इसके चक्कर में आ गई शिखाने पढ़ा लेगे, 60-62, 60-62, इस दो साल के सासनकाल को हरम दल का सासनका अक्ता खेल का सासनकाल, पेटी कोट का सासनकाल, मैलाओं का सासनकाल के नाम से जाना जाता है, बासट में अकबर ने किस से विवा किया, जोधा भाई, सारा खेल पलट के रह गया, अब हम लोग यहां तक समझा दिये थी, यहां तक समझा दिये थे già थे giyais सादी किया, 62 में 62 में दासपर था, क्या ख़तम कर दिया, 63 में 3 थियात्रा कर, पीर थी यात्रा कर जो होता है हटा दिया जोधा भई ने 62 में साधी हुआ था जोधा भई बहुत ही दयालू हिरदे की थी लड़कियां सब दयालू होती है जब तक उसी आई नहीं है चलने ध्यान से तो बहुत दयालू थी उसने कहा कि दासों को खरीदना साही नहीं है आप इनको सेलेरी बेसिस पर रख लिए अकबर ने कहा है जो हुकुम कीजी आप दासपर्था खत्म देखो भई यह सब सब बात मानता है पत्नी का शुरुवात के केवल दो से तीन साल है संगा के गिने उसके बाद मुहें पगलाएं रहता है दासपर्था कान 62 तीर्थ यात्रा इसका कहना था जोधा भाई का कि जब कोई मुसल्मान हज यात्रा करने जाता है उसके यह जाता है अगर कोई हिंदू जा रहा है तीर्थ यात्रा करने टेक्स का है लाकपर ने कहा है एक नंबर बाद बोलती है खतम करो इसको भी 64 में जजिया, 64 में जजिया कर, कौन सगर ? जजिया कर, ये उसे देना होता था, जो मुसल्मान नहीं है, गैर मुसलिमों को जो मुसलिम नहीं है, चाहे हो जयन हो, बहुत धोसी, खोई समय, तो भारत में जादे तरजन से क्या हिंदू ओं की थी, तो जादे ही पे कीसे हो कर दिया समाप्त कर दिया 1571 में इसने अपनी एक नया सहर बनाया फटेपूर क्या बनाया फटेपूर सिकरी आगरा के पास ही है फटेपूर सिकरी आगरा के पास है को यह वहां का अपोई के हैं को यह जी आगरा उगरा यूप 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 क्या सबसका आफ लाइन में तो ज इसका राजभानी क्या हो गया असफल हुआ था पतेपूर सिग्री की अस्तापना कब गया पंदर सोय का तर यहां 1575 में एक बिल्डिंग बनवाया नाम रखा इबादत खाना इबादत खाना इबादत खाना में शुरुवाती में केवल सुन्नी लोगों को जाने का इलाउ था कभी कुछ इसलां धर्म वालें बता देते एक कभी गीता मह भारत में बता देते अकबर को सब से सुनते रहा तो उसको लग गया कि सारे धर्मों में कुछ ने कुछ बहुत बहुत या यूनीक चीज तो क्यों नहीं सब को निकाला जाए तो प्रारंब में इसमें क्या था किवल इबादत खाना में को जाते था सुन्नी धर्म लेकिन 1978 में इसमें एलाओ कर दिया सभी धर्मों को किसे एलाओ कर दिया किस नाइन्टीमिस कुछ गलती लिखा गया है कि माइनस 200 कर देता है सभी धर्मों को ब्रिहस्पतिवार के दिन ब्रिहस्पतिवार के दिन मतलगे आता है अरे याद गल्ती लिखा जाता है हमसे समझा थे कि फ्लोड चूड़ जाता है सभी धर्मों को एलाव किया कब ब्रिहस्पतिवार के दिन मिलेगा इबादत खाना में बैठेगा सब पर क्या किया जाएगा किस धर्म में कैसा क्या चीज़ अकबर का यह नीती सुलाह कुल कह लाया पुल औहिसंए अपने आपको अमीरल मोमनीन कह कह का अमीर फूल Napताना मों में नीन वह जबढ़ा उपाधी है क्या पञे केवल अर् केवल उपाधी देखे इसलाम-धरम के हिसाफ से ईल्लाह ने अपने जोभी संदेश भेजवाएं संदेश भेजवाएं、 हो पेगांब भेजने वाले को पेङडमबर कहा जाता है सवा लाख के असपस पेगंबर आए हैं सवा लाख इस्लाम धर्म को है और पैगंबर को बीच में जो पहुंचाने का क्याम जो करता है पैगंबर तो आगए जमीन पर जैसे आतारवाद में तो पैगंबर से प्रिय इस्वर के लिए इसलाम धर्म में सबसे बड़ा कोई नहीं है यहां जो जमीन पर आए अल्ला के बाद दूसरा नंबर किसके आता है पैगंबर का लाश्ट पैगंबर को थे मुहम्मद साब तो चुकि यह लाश्ट थे तो इनका और मतलब वहलू हो ज आशले हम लोग जियस के क्लास में इसलामिक नियम की हिसाब से बोलें आपको मुहम्मद स्लीफा बन गये खलीफा जो थें वह मतलब उत्राधिकारी समझ जहीं तो उनके वह संदेश को आगे बढ़ते लगे और यह कई खलीफा हुए हुए हज्रत अली उम्मार्म इसे करके जो खलीफा काफी लांG टरीफा चला उन्हीं सो नस सु में खलीफा थे लास्ट मुस्तफाः मुस्तफा कामाल पासा कर दिया तो खलीफा जो थे वो इसलाम में बड़ा नियम कानून नाते थे वो लोग उपादी किसे धारण करते थे अमीरूल मुमेनीन धारण किसे ने कर लिया अकबर ने तो यह आप इसका कुछ खास बिरोद नहीं हुआ कि जिनको भी बिरोद करना था उनको पता था अकबर किया तो सुलह कुल सुलह कुल मतलब क्या सब में आपस में क्या कराना सुलह करा तो अकबर की इबादत खाना बनाने की नीती किस पर आधरी थी सुलह कुल पर इसने कौन सी उपादी धरण किया अमीरूल मुमिनीन मतलब बहुत इस्रेश्ट मुमिन मुमिन देखे इसलाम मे लिख सकता है लेकिन थीक ठाक रहा है जूट उटना बोले इंसाफ पर करें तो उसे क्या कर जाता है मोमिन तो अमीरुल मोमिनीन मोमिनीन में भी सबसे अच्छा किसने उपादी धारण किया अगवर ने धारे निकर लिया था और यहां जब इन्होंने सारे धर्मों के बीच मे ख किया तो मार धार होने लगा मारता हम ही साइए वो गलत है कि धार्मिक वाला CC में कुछ मनबे नहीं करता है यहां पर कुछ नहीं मानेगा सब अम्मार हो गया यह कोनों बतिये नहीं मानता था अकबर को मजबूरी में 1579 में मजहर की गोश्ना करनी पड़ी मज मजहर किसकी गोजना करनी पड़ी मजहर क्या है तो देखिए द्यान से मजहर क्या चीज होता है आप धार्मीक मामले में देखिएगा ना चाहें वो किसी भी धरम का हो चाहें मुसल्मान धरम के मोलवी सहब हो हिंदु तो धर्म के पंडी जी हो उनका एक जब देखेंगे सब चीज नहीं हो रहा तो कहेंगे देखिए आप जहां है वहां ठीक है धर्म के मामले में टांग मत लड़ाइए तो लगेगा कि इनीका पॉस्टनल धर्म है ध्याम से सन्यक outta आप से गलती हो सकती है आप से थी हो सकते हैं अप अराम से कह सकते हैं कि चली आराम से बलगा दिये था?!" चलि दपये। धार्मिक इंसान अपने धर्म के इसाब से पंडी जी है तो बढ़काच चोटी वगर रखेंगे सीधे अकबर को भी कह देता था सब कोई मौलवी साब थे हाफी जी थे कोई संकराचार लेबल का पंडी जी है कोई गुरु जी है अलागलग धर्म का अगबर का आप बात्सा हैं सब कुछ सही है लेकिन धर्म के मामले में आप टांग नहीं लड़ा है बाजी रा मस्तानी मूवी देखी है उक कैसे कहता है पंडी मजहर में क्या कहा गया कि धार्मीक मामले मानने का अधिकार सब को है उस पर विचार विमर्श करने का अधिकार सब को है लेकिन जब कभी भी किसी धार्मीक मामले पर विवाद हो जाएगा तो उसका अंतिम निर्णय लेने का अधिकार अकबर को होगा उसी को क्या कहा गया म मजहर मतलम धार्मिक मामले पर अकबर को कोई यह नहीं कर सकता है कि आप राजा है ठीक है धार्मिक मामले में टांग मत लड़ाइए पहले घोसना कुन कर दिया अकबर लेकिन अकबर को एक बात भली भाती पता थी कि कुरान के मामले में अगर कुछ भी करेंगे तो मुसल्मान किसी कीमत पर बर दास्ट कर 節ारण कर चाइं अकबर हो कि बिरवल हमायू औरंजे कोई इनने बरदास कर चेंज़िंग क्योंकि इसलामिक धर्म के हिसाब से कुरान में कोई भी तबदिली नहीं की जा सकती है ये कला इं Patriarch हो जाएगा जोधा से डिस्कस किया कि देखें हर चीज का एक टॉलरेंस लेबल होता है उतने तक टॉलरेट कीजिए जतना हो क्योंकि कर लिए जहां केवल सुन्नी को एलाउ था सारे धर्मों के लाउ कर दिये मजहर कर लिए धेर करेगे ना दिक्कत हो जाएगा जोधा कई किसा ही बात है हम भी आपके महल में पिछले दोस साल से रहते रहते ना समझ गया है ते काम कीजिए आप इसको कुरान को बाहर कर कुरान का जो ज्याता होता है उसे हाफीज कहा जाता है जिसे पूरा कुरान शरीफ याद हो जाता है तो उसका आधिकार किसके पास रहेगा हाफीजी के पास मुफ्ति उससे भी बड़े होते हैं उनका अलग अलग डिगरी होता है कितना हुसियारी से काम कर रहा है अकबर द 89 मजहर की घोष्णा हो गई समझा कि अब अकबर ने कहा कि देखो सारे धर्मों को मिला के काम करते हैं सारे धर्मों में से अच्छाईयों को क्या करते हैं ले लेते हैं और इसने 1582 में एक निया धर्म बना दिया दीन-ए-इलाही दीन-ए-इलाही इलाही का मतल़ होता है एक इ दीने इलाही का कोई न कोई आपको पुरोहित रखना पड़ेगा जैसे हिंदु धर में ब्रामन लोग पुरोहित होते हैं जो ज्ञाता हो मुसलमान धरम में मौलवी साहब या हाफी जी पुरोहित होंगे सीख धरम में वह अपने गुरु होंगे उनके जो बड़े से सरदार light को तो इसमें किसी को रखियेकान इसमें में पुरोहिद बनाए अबुभाजल को किसे अबू अबुफजल को अकबर बहुत करीबी था किसके अबुफजल को तो दीने इलाही का प्रमुक पुरोहित कौन था अबुफजल इसको मानने वाला पहला हिंदू कई हिंदू माने कई मुसल्मान माने लेकिन पहले मिंदू पहला जो हिंदू था महेजदास यानि बिर्बल क्यान नहीं हुआ और अकपर ने एक निया कलेंडर चालू किया लाही समवत कुरसे लाही समवत आपना-अंफ अछा faisait जादे कलेंडर धि Denise experience अभी हमलोग कोरी दुनिया में सबसे जादे फॉलो किया जब रखुरियन के नंडर कुछीच्टर Кजे इकिस केलंडर केिसभी Näछ ऐका रिखीबिया है वहीद भारत के सौन का महीना ना में जो आ Sergio डो इस सारे धर्मों को क्या करना चाहता था पह刚 अकबार चलिए स्टार्टिंग बताई तो जोधा से भी आ हैं सुरी राजा कब बना 56 संग्रक्षक में सासन रहा 56 से साथ बैरम खान से मुक्त हुआ साथ मुक्त होते किसके प्रभाव में माहामन शाठ से इसके पाल आज एबन किसके प्रभाव में रहा है जोदा बाइज वीवा हुआ हुआ बाशट में कौन सा कर लेजातरा इसाठ में दास्पत इसाठ एसाठ में नाजराउची में दोनिन जज्टी साथ इसके गुरु जी का नाम क्या था अब्दुल लतीफ गुरु जी का नाम अब्दुल लतीफ पहले इबादत खाना में किसको लाउ था सुनिम बाद में सब को कितने कब से किया गया इसे कि हाँ इसके दर्बार में हिंदू विद्वान भी रहते थे जिसका नाम पूर्सौत्तम दास था क्याना था पार्सी विद्वान रहते थे दस्तूर जी राणा यह पार्सी धरम को मानते थे एका भी भी इसाई धरम को मानते थे सेख सलीम चिस्ती इसलाम धर्म के सबसे परमुक्त है इवन की पांसो भी घा जन्मीन पांचवेश शौथे सी गुरू रामदास को भी किसने दिया था अकबर नहीं दाम दिया था तो हर धर्मों में आप देखेंगे इस पे यहां पे दस्तूर जी राणा किस धरम के पार्स दस्तूर जी राना कि मुर्मों राणा बढ़ी फेमास में चलने उनका भी नाम से मतलब रहता है राना उनमें भी तूपी पर्सी हों दस्तूर जी राणा एक बी किस धरम से दस्तूर जी राणा पार्सीदास कुन सा ध्राह्य कुंसे द्रम करने वे घ् ense dough सर्षता साँ आ हिंदु लिखाए द्राअ मिदल से लिखान से ल् fundamentally धार्म अधिा भालग हिंगा डर्वार में नहीं रहते थे लेकिन इनका अच्छा संबंध था उनुसे सेक सलीम चिस्ती सेक सलीम चिस्ती कौन सदन इसलाम धाम से इतने विद्वान तो यह आपी बताई सारे धर्मों को लेके चला की नहीं चला सारे धर्मों को लेके चला था दस्तूर जि राना बोलि तो पारस, दस्तूर जिराना एक Roz, हरी विजय जय विजय सूरी जैन धरमी अरी विवय सूरी असनातन यानी हिंदू धरम से स्ट्णान, सीग से मरी रका सलीम इसके दर्बार में सारे धर्म के लोग रहते थे याद रखेगा कोश्चन अक्सर पुछता है हरी बीजय सूरी या पूर्सोतम दास से इन दो लोगों से अक्सर कोश्चन पुछता है अलगी रामदास के बारे में तो हमने आपको सीख धर्म जब पढ़ा रहे थे तभी बतायते हैं चौथे सीख गुरू रामदास को अमरीच सर नामक तलाप के लिए पांसो बीगा जमीन किस ने दिया था रंजीत सिंग बोलता है अकबर तो सोने की चादर चड़ायते हैं दीन इलाही के बारे में कंप्लीट समझ में आ जाएगा ना यह दिक्कत नहीं है तो आगे बोली आगे बताते हैं याद रहेगा ना अकबर ने बहुत काम किया है इसलिए इसको तहीयाते चलिया अच्छा से नहीं तो गड़ा जाएगा है जनम बोलिये तो पंदरासो बैन माता पिता से मिला पहला यूद पंदरासो पच्पन अपच्पन में ही दूसरा उत्राधिकारी बना पच्पन में ही राजा बन गया च्पन बैरम खान के साथ कितने वर्सों तक सासनी साथ तक तिलवाडा के युद में किस से मुप्त हो गया बैरम हरम दल में कितने साल साथ से कि 62 में किस से विवा हो गया कि कि याद रहेंगा ना देखिए आप करेंगे कि 82 तक आ गये हैं 87-83 तक इसमें अभी तक जोधावाई से भी आ हुआ नहीं हुआ आगे का है बढ़ गया तो देखिए जिस सीक्वेंस में हम पढ़ा रहे हैं उस सीक्वेंस में आपको पढ़ना है एक्दम चूप चाव कैसे पढ़ना है चुप चाव जहां चीछा लेदर करेंगे गड़ बढ़ा जाएगा पहले उसके समाजिक सुधार देख लेते हैं फिर उसके भूर आजस्यों का सुधार देखेंगे सिक्का वगरा क्या लाया यह क्या लाया लास्ट में उसमें कौन सी लाएंगे अकबर की युद्धनीति आख आते हुए चलेंगे लास्ट में माट डालेंगे इसको आशिंगासन देंगे किसको जहांगीर को समझ में आए वे उसके बाद सुधार पढ़ा रहे हैं इसमेर चार अंतार या जहां गीर नादी या और यह बाएट्व की यह सिन षिकले सूंध्नी दोस्तोर क्ले नीटिट कै ने अखर Ya भनेसा है अई-चाहर की धार्मिक निति किसी धानषों लेक्ट ॢहरी तो कि औरी के भा थोद की उधारता को दिखाते गronics वोगैं कुंसी उपाधि क्हाला किया तयाकता हुआ मोमिनीन क्या तरड किया अमेर मोमन ये उपाधि को नहीं क्कota करती थे ऐ राज ख खलीफा और ये अपने नाम का एक खुट बाज भी पढ़ाया क्या फट लृट जी स्वें नमास पढ़ा जाता है मेंबर समझते हैं किसको बलते हैं सिर्ड़ी जैसे मस्जीद में नहीं होता है कि इतना बढ़ा इसटेज नहीं होता है उसमें चार सिंढ़ी बनी होती है उसको क्या कर जाता है में अपने बारे में बढ़ता था अब जन्मीन है कि वो राजा है तो उसने क्या किया खुद्बा भी पढ़वायत क्या बाकी का खुद्बा चेंज कर दिया हम फुद्बा मतलब कि будетbooks अंतलता है सबंदेज्ब तो नमाज से पहले या बात में क्या बताए सब्सक्राइब करने के लिए आपको पैसे की जरूवत होती है किसी की जरूवत होती है खुद्बा उद्बावाले में कोने दिक्कत नहीं नहीं हुआ है जी तो घेर देगा सम्मरा वित्यनित इसी जो थी यह सैमटू जळा रूपया किस चीश का था ओर क्या चलाए था बाय है कि जबत आधार में के तैंको यह कि समय चालू थे रूपया किसा का था कि दाम किसका था अगबर ने भी से क्या रखा continue रखा अगबर ने भी continue रखा फर्क यह था कि अकपर के समय में एक रूपया यानि रूपया मतल़ चांदी वाला एक रूपिया मतलब येगो चानी का सिक्का इसका वहलू 40 दाम के बराबर इसके दाम के बराबर 40 यानि 40 गो अगर आपके पास दाम दाम मतलब हैं आप हैंडीकेप में हैं नहीं है हाँ आप ही को गार है है हैं आपका फर्स्ट क्लास है सकले देखके लग गया है आप अपसे सवाल पूछने वाले तो का बताएगा आप दाम कुछी होता है दाम किसीच का बना था तामबा तो 40 गो आप तामबा का सी काई कठा कीजिए उस लेकिन एक जमुआ में कोष्चन पूछ दिया था बीप यसी में लड़का का भूठ चड़ गया उच्छा शेर सासूरी ने रूपया तथा दाम चालू किया किस अनुपात में लड़का पगला गया अच्छा यही कोष्चन अगर आकबर के वक्त में पूछता कि किस चालीस एक अनुपा चालीस अब ऑप्सन में लड़का देख रहा है कि यह कुंची है तो हम चांबा सी काई पढ़ती मैथ कहां से घुचा गया मैथ नहीं है रेशियो पूछ रहा है तो अकबर के वक्त में रेशियो कितने का चल रहा है एक अनुपा चालीस लेकिन यही सेर सा चालीस किसी कोई दिकत नहीं अब समझते हैं अकबर ने देखा कि भईया हम अगर इसे रखेंगे तो नाम ही नहीं होगा खांसर जब पढ़ाएंगे तो बोल देंगे कि अकबर ने सेर सा सुरी वाला का कॉपी कर लिया कोई बात नहीं हमें गोल सिक्का निकालते हैं आयताक सब्सक्राइब इसका नाम रखा इलाही सिक्का कोँं से का इसका इसका नाम रखा जलाली शिक्का सब्सक्राइब Ilahi और जलाली कभी कभी PC जबहर light ilaha lab आएंजाता है चिसान पुछ्यका अकबर के समिल गोल सिक्कों क्या कaldo lens पकड़ लेता है और खास करके निया लाड़का हिमतें आर जाता हुँ तो गोल सिख्का ग्या कलाया इलाही से और चौप्टा सिख्का जलाली से जिसमें जलाली ज्यादे नहीं चल पाया आप ही बताईए सिख्के जब भी चलते हैं गोल सकसे सोते हैं रीजन के नहीं भी रह तो जादे हाईलाइट आप आंत इंपां को करते रुपिया को करते यह जलाली इलाही को करते कि जलाली और इस थी लएben क्योंकि अगर यह रोट नाम किसका होता अकबर कहो थै के अल्गयाि कहा हो गया जी इसको कि मिठ गया ते इलाही इधर कौन था जलाली जलाली सिख्या यहां क्या था वन रेशियो चालेश यह दाम था चालीश दाम था यह एक रूपिया था चसर्ण को जो दिखा ने चली ध्यान सा समझते अकपर ने कहा कि चालीस गोदया मिलेगा न किया मिलेगा तो अंधे रूपिया और हैसन दोस गोद रूपिया लाइएगा एक पॉर्ड़े बुड़ेगा तरह कि रूपिया पर टामेटिक पर कोंच ला गया इलाही चालीस तो कि provided medicalDas के प्रावर माना जाए ग worry एक रुपया बने एक रुपया मैं रुपया में रोभ यa रीजिए आ य्क रेसियो दस लाखत आया रहेगा है रहेगा वन्य गोजै कि पिते का प्रलिया एक बावर ने के रुपया रुपया संदा रहेगा सब्सक्राइब से कर देख रहां कितना कोई काम किसे कर रहा है किसी आ रुपया और दाम क्या अकपर ने निकाला था क्या उसने बंद भी किया उसने उसको पंटीनियू लेकिन रेजियो क्या किया चेंज कर दिया एक रुपईया बराबर कितना दाम चालीस दाम लेकिन एक रुपईया बराबर कितना दाम अगर को देगा सेर सासूरी में तो कितना दाम चांसर गोल सिक्का आयता का जलाली सिक्का सक्सेस हुआ एक इलाही सिक्का में कई रुपईया उस हिसाब से एक इलाही सिक्का में अकबर ने दाम कितना हो जाएंगे कि यतना दाव हो जाएंगा है 400 चांदी शाइज बड़ा कर दीए नहीं समझें चांदी के तो यह साइज वाद का कर दिया बड़ा कर दिया उस अब तो रियल वैलू होते थे थे सिक्का में रियल चांदी यह का वैलू रहता था वजन का वहां पर इसके एलावे जोधा भाई काम भी किया बट यह जितने भी सिक्के होते हैं यह प्रचलन में नहीं रहते हैं और अमूमन किसी भी देश को राम जी का नाम सीता जी का नाम धार्मिक नाम के सिक्के नहीं चलाने चाहिए क्योंकि यह पैसे से बहुत गलत काम होता है राम जी का फोटो रहेगा सिया जी सी निवाजिता ची के फोतो रहेगा पैसा देंगे दारू खरीदेंगे अब जाने अंजाने में नकिसको ब्राइब कर रहे हैं कोई हट किसी को वही सिख्का देंगे फलनिया को मार दो क्या सिखाता किसी भी धरव को करते हैं कि धरम कभी-कभी गो ब Qiht geste ना धिक तो जाता है वह रहां आप ही कोन बंणाव हो रहे हैं गांधी अभी घांधी रूप लेकिन ऴ Tanner रख लीजियर जैसे रम सिता का सिक्ख चालु करति भी दिन चांदी का लोग अमुवन चांदी का सिक्ख हरीते लिकि दिन वह आप्ला दीजे वह सिक्ख हर प्रचलन के नहीं रहते वा इंसान सोख और ने रखता है समया है देखते हैं भू राजास्वा भूमिकर भूमि पर क्या लगाना था इस ने तीन परकार का टेक्स लाया जापती प्रणाली, कनकूत, और आइने दह साला, भूमी टेक्स को न, खराज भी कहा आ जाता था, खराज, भूमी टेक्स कहे या तो खराज कहे, यह किसका न भूमी टेक्स है, आज भी आपको मकान पे टेक्स देना होता है, आपका खेत है, तो आपको क्या लगता है, टेक्स, और आप में जितने लोग अपने खेत का या मकान का टेक्स नहीं दिये हैं, आजे फोन करके कहिएगा अपने घर वालों को दीजिए, वो प्रूफ होता है कि खेत आपका है, और बहुत जादे नहीं लगता है, साल बर का 100-200 लगता होगा, इससे जादे नहीं लगता है, अब जादे खेत है तो खूब लगेगा 500 रुपया लगेगा, इससे जादे नहीं, भी चहां मे रहे गाताब, तो क्या जाता है, छोट मोट 1,500 रुपया चो ध़न सलाना, महीना नहीं, दूसर रुपया सरकार को देजी आपकेues सबसे जादे योगदान किस ने दिया था बिर्बल टोडर मल या मान सींग इतना बेखतरीन बिवस्था किया अकबर ने जापती प्रणाली लाया कौन सी प्रणाली जापती कहा कि जितना भी आपकी भूमी है भूमी की माप इसके माप भूमी की माप यानि भूमी का आकार कितना बड़ा है जितना जादे आकार उतना जादे टेक्स दू भी गहा तो ट 4 भी गहां में जादे टैक्स 10 भी गहां में जादे टैक्स 20 भी गहां में और जादे टैक्स कि इता आच्छ लगाए में तो जब कभी भी भूमी के SumHow के या लगाएं क्या अधर नाधर नहीं haya हुगि याफीज याहिफ लेकिन एक बात बत części किसी का खेत दस भी गहा है, और दूसरे आदमी का भी खेत दस भी गहा है, जापती प्रणाली पर किस पर टेक्स जादे, जादे लगे गए या बराबर लेकिन एक बात बताईए कहीं इसका खेट अच्छे जगह पर है इसका खेट बंजर जमीन पर है इसमें पैदावार जादे टेक्स देने में इसको दिक्कत नहीं इसमें पैदावारों कम अटेक्स वा बराबर बहुत नाइंसाफी है यह बहुत नाइंसाफी और यह कभी भी किसी योगी राजा को बनने नहीं देगा क्योंकि कहा जाता है कि आदमी का दो आखोना चाहिए लेकिन राजा का दस आखोना चाहिए दस आख का मतलब उसको इसे लोग सलाह देने वाले हो उसने कांसल आया कनकूत प्रणाली, कनकूत प्रणाली में कहा कि फसल के अधार पर, किसके अधार पर, फसल के अधार पर क्या दिया जाएगा, किस अधार पर, फसल के अधार पर, कहे कहा गया फसल के अधार पर, समझें, किसी का दस भी घाके थे, दूसरकों का दस भी घाके तो डोनों की जमीन बहुत अच्छी है तो टेक्स दोनों का ब्राबर पत है नदी इसमें भी सचाई आट अपर अपको अधिया तो इसका फश्ला खराब इसका फुसक्राश बज गया तो अगर अगर जापती प्रणाली पे देखते हैं तो भूमी का माप दोनों का माप क्या है सेम केटेगरी भी जमीन की क्या है सेम उपजा हुए इसका खेत में तो दो गया तो क्या इस पर वो खिसान अच्छा टेक्स दे पाएगा बैचारे पर ज्यादिती हो जाएगा क्या राजा से क्या रहता है आपको कौंची हो रहा है मोधी को पता है तो देखने भी नहीं आया है बस सबका साथ सबका विगास कहां से देख पाएगे तो इसमें कौन सा काम करेगा कंकूत प्रणाली फसल कितना हुआ है तो काटने से पहले उसका एक करमचारी था जिसको आप आके दिख इसमें ज्यादे टेक्स तोडर मल लेकिन इसमें वाइमानी होगा कि नहीं होगा धीरे से काट लेगा फसल या कुछ भी हो सकता है तो इसके लिए क्या किया तोडर मल ने आईने दह साला लाया यह सबसे परफेक्ट कानून था सबसें कहा कि देख भया जैसे यह दो हजार ए से लेकर अभी के वक्त में समझा हा रहे है क्योंकि उससामा 15 घूरह समय का दिमांग घूजख जा कि आहीं किपना साल Web कि तुमसे बटाव हर। और साल बाढ़ में खराब नहीं होगा किसी साल अच्छा होगा किसी साल खराब होगा तो दस सालों का आउसत निकालो कि कितना फसल हो रहा है और उस आधार पर टेक्स बांग दिया जाएगा कि आपको एतना ही देना है सबसे परफेक्ट कुन रहेगा यही वला राजा का माथा ना नोचाएगा कि अगली बार फसल अच्छा कि कोना के खेत बंजर कोना यूरिया चीटा है कि नहीं कोना के खेत में गधा खान दिया उसको लिलगाय घूजाती है अखा के खुतम कर देती है तो इसके लिए राजा हर चीज के लिए तो जीमेदार नहीं होगा तो टोडर मल ने क्या किया पिछले दस सालों के उपज का रेकॉर्ड मंगाया पिछले दस सालों में जो टेक्स दिये थे उसका रेकॉर्ड मंगाया और उसके एबरेज बान दिया अब आपको क्या करना है इसी आधार पर आपको बिजली बंद था सब कुछ कोई दिक्कत नहीं था एक एवरेज में दे दिया गया था बिजली भी अमरा बिजली भी एवरेज थमाये गया था मार्च अप्रेल मई जून जुलाई इस पांच महिने में बताईए क्या केंपस में कोई लड़का पढ़ने आया था यह सफाई जब हो रहा था ने क्लास में तो चीडिया घोसला बनाई थे सब्सक्राइब कोई यह रहता ही नहीं था बिजली भी जनते हैं कितना यह था नब्ब्य हजार पांच महिना का तो एवरेज कितना मांगना है नब्ब्य हजार बिजली भी यह इतना खतर नहीं यह लोग गरीब इंसान को जान ले लेंगे लोग कि सब्सक्राइब करें लेंगे लिए नब्ब्य हजार बहुत तगड़ा रेल्ट होता है किसी का अठारा उनएश लाखा गया तो घरु गलती से आया था वहापर जो लंबा आ जाता है तो आइने दा साला का मतला सोंजा कि इने आ गया क्या हो जाता है एवरेज कितने सालों इसनी अख्बर की कौन सी बेवस्था हो गई भूराजस देकत है अकबर ने एक बहुत ही सुधारवादी कान किया इकता बेवस्था के जग़पर इसने जागीरदारी बेवस्था कर दिया अब यह इकता क्या है जागिर्दारी क्या पहले के राजासा बड़ी-बड़ी बेवकूफी किया था सब अभी ताइम हो गया आप इसको आगे के क्लास में बताएंगे ठीक कल पीडियाप भी दें यह सब समझ में आ रहेगी नहीं आ रहेगी